नमस्कार विभाकिश्री, इन्बिसे नियूस में आपका स्वागत है, आईए नजर डालते हैं अपरात की खबरों पर 26 गंडे के बितर शहर में तिन यूकों को मत की खाट उता दिया गया, बोजन नहीं दिने पर नाबालिक ने अपने दोस की चाकूखो करत्या कर दी, उधर दो यूकों ने शराप पिने के बाद हुए विवाद में घर में ही दोस को मार डाला, एक अन्य घटना में विधाय के जन सपर्क कार्याले के पास, रंजिश के चलते तीन भायों समेथ चार हमलावरों ने एक यूवक की हत्या कर दी, जैसे जैसे शहर का तापान पढ़ रहा है, वैसे वैसे अपरातिक कत्वों का पाराभी गरम होता दिख रहा है, शहर में आए दिन बड़ी अपरातिक बाद बाबी माकन हत्याकान ने शहर में पहले ही खलबली मचा रखी है, ऐसे में 36 गंटे के पीतर तिन यूवकों की हत्या से हड़कब बच गया है, इन घटनाव से कानूं का डर कम होता दिखायती रहा है, लगड़ गंच में एक 17 वर्षिय नाबालिक ने गंगाबाई खार्टी पुलिस ने 17 वर्षिय किशोर को हिरासत में ली लिया है, 6 वर्ष पहले शिबम की माता पिता का देहान दो गया, वह अपनी भाई और बहन की साथ गंगाबाई घाट पर इसर में रता था, किशोर के पीता का देहान दो चुका है और वह अपनी मा की साथ रहता है, शिबम औ दोनों निशरापी, शिबम ने घर जाकर खुद तो खाना खा लिया, लेकिन किशर को भुका छोड़ दिया, इस वज़ा से किशर पोखला गया था, इसके बाद दोनों घर से निकली और टेरिपोन इक्सचेंज की पास अजमिरा टायस के बाज़ों मिस हो गया, शिबम किश में लगे CCTV फोटे से आरोपी टीशर का सुराग बिला और कुलिस ने उसे किरफता कर लिया बाड़ी प्रोली लुप्चारा साथी मेवा हस्पिडली दाक्र करने दाले, दाक्र करने दाले मुर्तों बोशित पेले प्रतमता मर्गे दाक्र करने ताला, मुर्तक इसमाची हातावर जे नाव होतो ते शुभम होतो मुर्तक इसमाची नाट्यवेक आज़ी में पाहनी कहीं, मुर्तक इसमाची नाट्यवेक शोधं करने चाचनाव, शुभम, वास्निक, गंगावाई घात रोड, गुद्धुवेर राना राह प्रविश्टमाईच, 22 सवर्चा रावता मात्यू बोटे चे काम करतो थोता आनि गहरी कमी आनि बाहर जासतर आदोता। CCTV पुटेज चारदारे आमें आरुपी शोदुन कारदा। आरुपी आलपवे नाहे विदी संगर से बालका हे तो 17 वर्षाता है। आरुपी आनि मुरुत्तक के दोगे ही मित्र होते। कांची एक मेका सबत प्रेम होते आनि रोज साइन कारदा रा प्रिफिराई चे। घटने जारी विशी रातरी अक्रावस्ता मुरुत्तक आनि आरुपी पुटी ही मुरुतकाच्य बहेनिचा गरी गेले होते जयावन करने ही। परंतु आरूपे होटा ऑटा सत्य जवन करने सेटे आरूपे न मटलनें वर अ만लद तैजामोडीय तचमाना द्राग होता क्पैस मटलो दlated को जवन करने से रितरले ने खुला हमें बगुणदेतो मुट्टक अने आरूपी दोगी ही रात्री अक्रवास्ता भाहर घराचा बाहर गेले लिए इस्टा नंतर ते सकाड़ी पन भरी गेले नहीं रात्रवा बाहरत होते रात्री साधारंते बाराते चार चादर में पिलिपुन एक चिंचे गंधा भाहर टाटकर जानारा रोड़ुवर टायर चे दुपान जवड आरूपी अने मुट्टक अने आरूपी का मनात मुट्टक अपुदर राग होता रागसले अने इतला तैने धार्दार स्यस्त्रा ने पोटाचा बेंबी चे दोड भाव दिला अने त्या मुडे तो जट्मी होन मरन पाव लेला है आमे वीदर संगर शे बालकास पोली स्टेशनला दाकल अप्राद प्रामां का दोशे सत्तावना अपनी बोशे कोनी इसकल अने इसकल पिंचे दोड भाव दूचा गुण्या अने तैंचा गुड़ून हत्या की दूसरी बातात कलनमा थाना शित्तर मी हुई मृतक टुहलक्ष्मिनगर भांडेवाडी पाड़ी निवासी चंदर उर कालूर राजकुमार शर्मा बताया क्या वह मजदरी करता था रविवार की सुबाग घटना प्रकाश में आई अनमान है कि घर में सोते समय ही उसकी गर्दन चिटकर मौतके खाट उतारा गया पिट पर चक्मों की रिशान है जानकर के रुसार चंदन की परिजन शहर से बाहर गय थे वह घर में अकिला था शरिवार की रात उसने अपने मित्र पवन को मिलने के लिए बुलाया इसके बाद चंदन ने पवन को अपने मामा विक्की शर्मा की पास जाकर 200 रुपे लानी को कहा दोनों पार्टी करने वाले थे पवन मामा के घर क्या लेकिन उसे पैसे नहीं मिले वही से पवन अपने घर चला गया रविवाग की सुपा आट बचे के तोरान पवन दोबाराट चंदन से मिलने उसके घर गया चंदन पलन पर पड़ा था उसकी गर्दन पर गहरा गाँ था पेट पर भी किसी धारदार वस्तु से बाट करनी की रिशान थे उसने तुरन चंदन की मामा विक्की पो पोन कर घटना की जानकारी दी विक्की मौके पर पहुचा और विक्की ने घटना की जानकारी पुलिस को थी पुलिस ने हद्या का मामला दश किया है लेकिन हद्यारी का कोई सुराग नहीं मिला है पुलिस पवल से लगातार पुष्टाश का दी है तेश्टी हद्या की बादार रविवार की रात तैसे थाना अंतरगर गोलिबाल चोग के समय खुई मृतव अंकित रामू धकाते और संदीजना आरूपी रहुल मौतिकर सचिन चीजगरे रोशन चीजगरे अंकुष्चीजगरे नितिन उर्ख मच्छी निम्जे के बीच लंबे समय से दुश्मनी चल रही थी रविवार की राज साड़े आट पचे के दोरान अंकित गोलीबार चौप से पाचपाली की और जा रहा था विधायक विकास कुंभारी की कारले के पास हमला वरो ने उसे रुका कुलाडी कोईता और तलवार जिसे शेस्टों से अंकित पर हमला कर दिया अंकित घटना सल पर ही धेर हो गया सानी नागरी को ने घटना की जांकारी पुलिस को दी परिसर में लोगों की फिर जंग गई पुलिस ने शव को मेय उस्पताल रवाना किया बताया जाता है कि पहले जिस घरे बंदों के साथ अंकित का विवाद चल रहा था छे मैंने पहले जिस घरे बंदों ने अंकित की पिठाई भी की थी एक मैंने पहले उसका नीतिन के साथ भी बात हो गया तब से रंजिस चल रहे थी आरुपियों को जांकारी मिली थी कि अंकित उने माने के लिए फिल्डिंग दगा रहा है इससे पहले कि वो कुछ करता आरुपियों ने मिलकर उससे मौप की खाटिता था तैसल पुलिस आरुपियों की तलाश में चुट गई है क्यामरा परसन विरेंद्र खुबराकड़े के साथ अभिशेक पांसी की रिपूर